दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए एक ऐसा एडिटिंग अप्लिकेशन लेके आया जिसको यूज करने के बाद आप लोग कहोगे कि भाई अपने क्यों पहले नहीं बताया था सो गाईस यह जो एडिटिंग अप्लिकेशन है ना इससे आप लोग वीडियो एडिट कर सकते हो साती साथ आप लोग AI वाला फीचर्स का मज़ा उठा सकते हो जैसे आप इसी अप्लिकेशन से आप लोग इसक्रिप्ट बना सकते हो आपको कोई महनत नहीं करना होगा बस आपक मुझे यह वाला स्क्रिप्ट चाहिए आपको इसक्रिप्ट बना के देदेगा उसके बाद वीडियो जिनरेट कर सकते हो AI वाला बहुत सारे AI फीचर्स है आप लोग एक बार यूज करके देखना मज़ा आ जाएगा तो चलिए कैसे आप लोग यूज करोगे ना करोगे कहा आप देखो साब साब लिखा है get started for free तो इसको पर क्लिक कर देना इसको पर जब क्लिक करोगे तो यहाप फाइल आटोमेटिक डाउनोड हो जाएगा तो आप यह से इसको इसको इंस्टॉल कर देना ठीक है तो मैं यहाप इंस्टॉल नहीं करोंगा क्योंकि मेरे पास अल्रे इसे इंटर्फिस आता है यहाप एक्रियेटे वीडियो आप यहाँ से वीडियो एडिट कर सकते हो उसके बाद देखो यहाँ पर आता है बहुत सारे फीचर्स जैसे इसकिन रेकोडर उसके बाद देखो सब्टाइटेल में कर दानी आप देखो टेक्स्ट वी स्पीस आप यहाँ पर कुछ लिखोगे और टेक्स्ट में कंवर्ट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर देखो ट्रांसलेट सब्स्ट्राइटल उसके बाद यहाँ पर देखो यहाँ वीडियो जनरेट आप यहाँ से यहाँ वीडियो जनरेट कर सकते हो ठीके उसके बाद देखो आपको सीखाता हूँ कि किस तरीके से अब लोग वीडियो को एडिट करोगे, ठीक है, सिंपल तरीके से मैं आपको सिखाऊंगा, तो उसके लिए देखो आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखा एक creative वीडियो, तो इसको उपर क्लिक कर जेना, इसको उपर जब क्लिक करोगे, तो आपके सामने देखो कुछ ऐसा interface आज आएगा, सबसे पहले देखो आपको यहाँ पर वीडियो इंपूट करना है, वीडियो कैसे इंपूट करोगे, दो step, एक यहाँ पर देख सकते हो input file, और एक देखो नीचे आ रहा है, ठीक है, दोनों की मध्धम से आप लोग से input कर सकती हो, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर click कर दोंगा, click करके, मैं अपने वीडियो को यहाँ से input कर लोगा, ठीक है, तो देखो वीडियो यहाँ पर मेरा input हो चुका है, उसके बाद आप मेरे को क्या करना है, इसको drag करके नीचे छोड़ देना है, timeline पे, तो आपको भ आएगा ratio तो यहां पर कलिक करके आप यहां से रेशियो कर सकते हो जैसे Instagram देख सकते हो TikTok और भी बहुत सार यहां पर लोग देख सकते हो ratio ठीक है तो मैं यहां पर करूँगा यहां से पीछे वाला पार्ट फ़रा इसको मैं इडिलीट करूंगा तो कैसे करूंगा तो यहां पर प्रोसेस ऐसे करके आप लोग गलेट कर सकते हो उसके यहां पर बहुत सराaktर आता है जैसे यहांसे आप साएंड इफट लगा सकते हो बहुत सरी साभिधेश्च्ट है आप लोग सिंग कर सकते हो उसके बाद अप लोग यहां से ट्रांजेक्शन लगा सकते हो ठीकिके कुछ इस तरहा In forehead लगा सकते हो और भी बहुस सारे स्कqua ओष्जेक्शन यहां पैर पर शिर्क्रों मैं पर नदेकर फिल्टर रहे आप आसे फिल्टर लगा टरहे तो इसा तरी से अपको क्या करना है आपको यहाँ पर कलर ग्रीडिंग करना है कि ऐसे बाद यह पर दिखुए है उसके बाध यहाँ पर आथएows भुश些 अपक्प्लोग यहैं पर दाको है तो शॉंच इसलिए आदिश करना है गिंदा कर दर बो eligibilityili seis जो कि मैं आपको आगे बताओंगा कैसे आप लोग करोगे यहाँ पर मैंपको दिखाता हूँ एक मैजिक जो कि काफी अच्छा है तो मैं इस पार्ट के उपर क्लिक करती है किली करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो स्टाटिंग एनिमेशन जो कि आप लोग आओ, वेरी नाइस तेक सकते हो कितना अच्छा लग रही तो गाइस具 इस तरह के साप लोग यहाँ पर एडितिंग वगर कर सकते हो के एडिटिंग करने के बाद एक्सपोर्ट कैसे करोगे सिंपल करोंगे इस इचक्लीक करके अप लोग यह से export कर सकते हो, format देख सकते हो, यहाँ पर मिल जाएगा info4, then यहाँ पर आप लोग 4 की आप लोग save कर सकते हो, then सारे settings को करने के बाद आप लोग क्या करना, इसको यहाँ पर export पर click कर देना, आपका video यहाँ पर export हो जाएगा, दोस्तों यहाँ पर मैं आपको video rating करना सिखा दिया, एक दम basic तरीकी से, अभी मैं आपको सिखाता हो कि कैसे आप लोग AI features को use करोगे, जैसे AI video generator, उसके बाद देखो AI copywriting, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो, text to space, और भी धेरो सारे यहाँ पर आपको features मिलेगा, ठीके, तो guys सबसे पहले मैं आपको सिखाता हो कि कैसे आप video footage आजाएगा, तो यहाँ पर लिखने के बाद आपको next पर click कर देना है, click करने के बाद देखो यहाँ पर आजाएगा auto peak, तो इसको उपर click कर देना है, इसको उपर जब click करोगे तो guys आपके समने देखो यहाँ पर दोड़ो से loading होगा, और यहाँ पर depend करता है, internet के उपर, तो यहाँ पर आपके समने clip आजाईगा एकदम चुटकियों में, तो देखो यहाँ पर आगया video footage, देख सकते हो, इस तरीके से दोस्तों आप लोग यहाँ पर footage को मंगा सकते हो, ठीक है, तो guys यह वाला features को आप लोग use कर सकते हो, जो की काफी अच्छा है, उसके बाद आप आप लोग यहाँ से इसको export कर सकते हो, okay, चलो, मैं आपको यह वाला features में आपको दिखा दिया, अभी guys मैं आपको दिखाता हो कि कैसे आप लोग script लिखोगे, मतलब आपको महनत नहीं करना है, बस guys यहाँ पर दो second पर यहाँ पर script बनके ready हो जाएगा, अगर आप लोग comedy करत बस आपको लिखना है, आपके समने script आजाएगा, मतलब कोई भी writer का जरूरत नहीं है, so यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने क्या लिखा है, write a funny script about an IPL match in under 2 minutes, मतलब 2 minutes के अंदर मुझे IPL की, मतलब funny की सबसे मुझे script लिख के दो, ठीक है, मैंने कुछ इस तरीकी से लिख द दिखा दिता हूँ, क्या की आया है, यहाँ पर देख सकते हो, act 1, मतलब act 1 पर आपको यह सरे चीज़ करना है, उसके बाद देखो, act 2, act 3, उसके बाद देखो, मतलब बहुत सरे आपके सबने, यहाँ पर script आजाएगा, आप लोग जितने सरा लिखोगे, उतने सरा यहाँ आ आपके सबने, यहाँ पर script आजाएगा, चुटगियों में, तो यहाँ पर आप लोग देखा, किस तरीकी से जश्ट एक सिगंड की अंदर script लिखके आगया, यहाँ की मद्धम से, तो आप लोग यूज कर सकते हो, काफी अच्छा feature से, अगर आप comedy करते हो, तो आपके लिए तो यह वाला feature से, एकदम कमाल का है, ठीक है, और भी अगर कोई भी काम करते हो, तो आपको यह वाला features काफी benefit दिलाएगा, उसके बाद देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है subtitle maker, कैसे आप लोग subtitle लिखोगे, auto subtitle, ठीक है, तो यहाँ पर आपके सामने आएगा input file, इसको पर click करके आप अपने वीडियो को यहाँ से input कर लो, ठीक है, उसके बाद देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है auto subtitling, ठीक है, इसको पर click कर दो, इसको पर जब click करोगे, आपके सामने guys, यहाँ वे subtitle लिखके ready हो जाएगा, जैसे आप लोग देख सकते हो, मेरे सामने आ गया, यह व तो यहाँ पर आपके सामने sacro font आजाएगा, तो आपके सामने यहाँ पर ढूंडना और ढूंडने के बद देखना, आपके सामने यहाँ पर आजाएगा विरियानी black, ठीक है, इस font को आपको यहाँ पर यूज करना है, otherwise आपका जो हिंदी font है, यहाँ पर सो नहीं होगा, ठ आप लोग change कर सकते हो, लगा सकते हो, और ही बहुत सरे features है, कुछ इस तरही किसा आप लोग subtitle लिख सकते हो, ठीक है, काफी easy है, और यह जो application इसको आप लोग use करके देखना यहाँ मजा आ जाएगा, तो guys कुछ इस तरही किसा आप लोग इस application का मजा उठा सकते हो, लेकिन आपको सबसे पहले इस application को download करना है, link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा, ठीक है, so guys मिलता हूँ next showy वीडियो के अंदर, अगर आपको वीडियो पसंद आई, तो वीडियो को like करके, channel को subscribe करके, bell icon को on कर देना, ऐसे interesting वीडियो पाने के लिए, चलिए, bye bye